वेलकम बैक दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं प्रकाश का परावर्तन यानी reflection of light, प्रकाश का अपवर्तन यानी कि Refraction of light और उनके रूल्स यानी कि नियमों के बारे में। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं प्रकाश का परावर्तन क्या होता है। जब प्रकाश की किरणें किसी तल से टकराकर वापस उसी माध्यम में चली जाती है तो उस घटना को प्रकाश का परावर्तन कहते हैं। प्रकाश का परावर्तन एक ही माध्यम में होती है और ये हमेशा समतल तल पर ही होता है। इसको जानने के लिए एक दर्पण लीजिए, उस पर टॉर्च जलाइए, तब देखिए कि जो टॉर्च के प्रकाश की किरणें हैं वो वापस उसी माध्यम में चली जाएगी। जब दर्पण में हम अपना प्रतिबिंब देखते हैं तो वो परावर्तन के कारण ही होता है। प्रकाश का परावर्तन चमकदार वस्तु के कारण होता है, जैसे ध्वनि का परावर्तन में ध्वनि सुनाई देती है, हवा, जल की तरंगे, प्रकाश का प्रकाश तथा अन्य विद्युत तरंगों का परावर्तन होता है, उसी प्रकार प्रकाश का परावर्तन भी होता है। प्रकाश के परावर्तन का नियम अगर बात कर लेते हैं लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन के बारे में, तो प्रकाश के परावर्तन के दो नियम हैं और इन नियमों को जानने से पहले हमें जानकारी लेना होगा कि किरण क्या होता है, आपतित किरण, परावर्तित किरण, अभिलंब क्या होता है, इनके बारे में। तो दोस्तों जैसे कि हम लोग जानते हैं कि कोई भी सोर्स से, यानी कि ल्यूमिनस सोर्स, प्रदीप्त कोई भी वस्तु जैसे कि टॉर्च हो गया, सनलाइट हो गया, इनसे आने वाली किरण को बोलेंगे आपतित किरण, वापस टकरा कर जाने वाली किरण को परावर्तित किरण, और आपतित किरण और परावर्तित किरण के बीच का जो इमेजिनरी लाइन होता है, आभासी लाइन होता है, उनको बोलेंगे अभिलंब। नेक्स्ट अगर बात किया जाए तो अभिलंब और आपतित किरण के बीच का एंगल को, कोण को बोलेंगे आपतन कोण, और अभिलंब और परावर्तित किरण के बीच के कोण को बोलेंगे परावर्तन कोण। आपतन कोण को एंगल ऑफ आई से डिनोट करेंगे और परावर्तन कोण को एंगल ऑफ आर से डिनोट करेंगे। तो प्रकाश के परावर्तन का पहला नियम है आपतित किरण, परावर्तित किरण तथा आपतन बिंदु पर अभिलंब, ये तीनों एक ही तल पर होता है। और दूसरा नियम है आपतन कोण यानी कि एंगल ऑफ आई हमेशा परावर्तन कोण यानी एंगल ऑफ आर के बराबर होता है। तो ये रहा आपका प्रकाश के परावर्तन के बारे में। चलिए नेक्स्ट हम लोग बात करने वाले हैं प्रकाश का अपवर्तन यानी कि Refraction of light के बारे में।
जब प्रकाश किरणें एक समांग माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करती है, यानी कि एक माध्यम से दूसरे माध्यम में, सघन से विरल में या फिर रेयर से डेंसर में अगर गमन करती है या प्रवेश करती है तो उसे प्रकाश का अपवर्तन कहते हैं। लेकिन जब कोई भी प्रकाश की किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करती है तो वो किरण अपने पथ से विचलित हो जाती है या फिर वो किरण नॉर्मल की ओर झुक जाती है या नॉर्मल से परे हो जाता है। अगर रेयर से डेंसर की ओर जाए कोई भी प्रकाश की किरण तो वो किरण नॉर्मल की ओर झुकती है और डेंसर से रेयर की ओर जाए तो वो नॉर्मल से परे हो जाती है। अगर हवा से पानी में अगर प्रकाश की किरण जाए तो प्रकाश की किरण नॉर्मल की ओर झुकती है और पानी से हवा की ओर प्रकाश की किरण जाए तो प्रकाश की किरण नॉर्मल से दूर भागती है। अब बात कर लेते हैं प्रकाश के अपवर्तन का नियम, यानी कि लॉ ऑफ रिफ्रैक्शन। तो प्रकाश के परावर्तन का दो नियम हैं। प्रथम नियम, आपतित अपवर्तित किरण और आपतन बिंदु पर अभिलंब, ये तीनों एक ही तल पर होता है। लेकिन अपवर्तन का जो नियम है वो दो मीडियम पर काम करता है, रेयर और डेंसर पर। और दूसरा नियम है आपतन कोण की साइन व अपवर्तन कोण का साइन का अनुपात दोनों माध्यमों के अनुपात के बराबर होता है तथा पहले माध्यम के सापेक्ष दूसरे माध्यम का अपवर्तनांक एन कहलाता है। कहने का मतलब है कि दूसरा नियम प्रकाश के अपवर्तन का कि साइन आई बटे sine R equal to N, जहाँ पर आई होता है आपतन कोण और आर होता है परावर्तन कोण, और इन्हें ही स्नेल का नियम भी कहते हैं। अब हम लोग डिस्कस करेंगे परावर्तन और अपवर्तन में क्या अंतर है। तो परावर्तन की किरणें जिस माध्यम से आते हैं फिर उसी माध्यम से वापस लौट जाते हैं, या और परावर्तन की किरणें एक ही माध्यम में जिस सतह पर जिस कोण पर टकराती है उसी कोण पर परावर्तित भी होती है। और आपतन कोण में आपतन, अपवर्तन के किरणें एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करती है और अपने मार्ग से विचलित हो जाती है। और वहीं पर देखा जाए अपवर्तन में प्रकाश की दिशा और गति दोनों बदल जाती है।
तो ये रहा आपका प्रकाश के परावर्तन, अपवर्तन, उनके नियम और प्रकाश के परावर्तन तथा अपवर्तन में अंतर। आई होप कि आपको अच्छी प्रकार से प्रकाश के परावर्तन और अपवर्तन के नियम समझ में आया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास, आज के लिए इतना ही, थैंक यू.